नमस्कार दोस्तों अगले वीडियो लेशन में हिंदी में हमने कहावते सिखी थी आज भी हम कहावते ही सिखेंगे आज की कहावते काठ की हांडी बार बार नहीं चड़ती इसका मतलब होता है छल कपट तथा चाला की से एक ही बार काम किया जा सकता है तो क्या आपने जानिये चे के छड़ कपट अने चाला की बेई मानी थी मात्र एककज वार आपने कार्या करी सके जे कोईक में एककज वखत दगाबाजी करी सके जे वारम वार आपने कार्या करी सकता ना थी ले तेना माटे या कहावत वाप्री सकाय छे एनों वाक्या प्रयोक का प्रकारे था से एक बातों तो मुझे धोखा देखर रूप्या लेख चुके हो अब मैं तुम्हारी इचिकनी चुपडी बातों में आने वाला नहीं हूं क्योंकि काटकी हादी बारबा नहीं चड़ती खिसियानी बिल्ली खंभा नों छे खिसियानी बिल्ली याने की लजजीत बिल्ली जो है लजजीत या फिर अपमानित होने वाले जो व्यक्ती है वो किसी और पर इधर उधर गुसा करते रहते है उसका अर्थ होता है लजजित या अपमानित होकर इधर उधर रोस प्रकट करता है जब पुलिस तुम्हारी पिटाई कर रही थी तब तुम कुछ भी न बोले अब मुझ पर बरस रहे हो किसी ने ठीक ही कहा है खिस्याने बिल्ली खमबा नौचे गर की मुर्गी डाल बराबर आसानी से प्राप्त हुई वस्तु को अधिक महत्व नहीं दिया जाता आज हमारा जीने का रवया कुछ ऐसा ही हो गया है कि जो चीज हमें बहुत ही आसानी से मिलती है वो हम ठुकरा देते है और दूर दूर तक जो वो चीज है वो लेने के लिए जाते है उसका बड़ा भाई डॉक्टर है मगर वह बिमार हुआ तो सहर से डूसरा डॉक्टर बुलाया गया इसे कहते है कि घर की मुर्गी डाल बराबर चार दिनों की चांदनी फिर अंधेरी रात थोड़े समय का सुखे खरेखर आग कहवद छे एमा खरेख जीवन न सत्या स्युपाईलू छे केक एटलाक लोकों एवा होई छे के धन दालाज जे छे पोतानी पासे आवे छे त्यारे ते किक गेरवर्तन करता जुआ माड़े अथवा वधरे परता आज कैक उच्साहित जुआ माड़े छे तो त्यारे आईया कहवाई उच्छे कि एटला बदय उच्साहित पढ़ नं थोई जोई है कारण के एजे समय छे मात्र थोड़ा समय पूर्ता जोई छे जानते नहीं, संसार की रीत है, चार दिनों की चांदनी, फिर अंधेरी रात, चचंदर के सीर में चमेली का तेल, अयोग्य व्यक्ति को अच्छी चीज मिल जाना हमारे समाज में ऐसा ही कुछ होता है, कि अयोग्य व्यक्ति जो है, उसे अगर सत्ता मिल जाती है, तो वो अधिक ही कुछ कारिय पर उच्छी सहित हो जाता है और उसकी कद्र नहीं करता है, इसे व्यक्ति को देखकर कहा जाता है, कि अयोग्य व्यक्ति को अच्छी चीज मिल जाना मनोच को न पढ़ाने का काम आता है, न वह बीड है, पर आज वह सिख सक है, ऐसे लोगों के लिए यह कहावत प्रयुक्त की जा सकती है चचुंदर के सीर में चमेली का तेल जाको राखे साईया मार सके न कोई जिसका रक्सक बगवान है, उसका कोई कुछ नहीं बिगाड सकता कार गहरी खाई में गिर गई, किन्तु सभी यहत्री सकुसल है सच है, जाको राखे साईया मार सके न कोई दूबते को तिनके का सहारा, विपत्ती में जरासी भी मदद किसी को उबार सकती है वह जीवन से निरास हो चुका है, तुम थोड़ा सा उच्साह देदो, सायद उबर जाए दूबते को तिनके का सहारा होता, काफी होता है तो खरेखर आपने बहुच लागू पड़ती होई, छे कोईकने मातर आपने आस्वासन आपए छे तेना कारणे, पन तेनों जीवन एकदम स्रेष्ठ बनी जतू होई छे तो अहुकारिया आपने खरवू जोईए नाम बड़े, दर्शन खोटे, प्रसिद्धी अधिक, किन्तु तत्व कुछ भी नहीं तुमारे विद्ध्यालई की बहुत ही प्रसंस सुन रखी, पर आकर देखा तो पढ़ाय का स्तर कुछ भी नहीं इसी को कहते है नाम बड़े, दर्शन छोटे के आधना नेता होने पण कैक आउद लागू पाड़ी सगाई, के जहरे इलेक्षन पहला एलोको आपड़ी समय आवता होई अथ्वा पोतानू भशन आपता होई, त्यारे एटली बधी बड़ाय मारता होई छे के जाने के एलोको आखुत अंत्र चलावी नाखवाना होई, परन्तु जहरे एलोको एकवार सत्ता उपर आवी जाई, पछी कई नथी करता अथ्वा करे छे तो अंसमात्र होई छे, तेना माटे कई कापड़े आव कई कही सक्किये छे, के नाम बड़े दर्सन छोटे नाच न जाने आंगन तीधा, गुन न होने पर बहाना बनाना या दुसरों को दोस देना अरे भाई, तुम्हें गाना तो ठीक से आता नहीं, और कभी तुम बता रहे हो, कमी तुम हर्मोन्यम में बता रहे हो इसी को कहते हैं कि नाच न जाने आंगन तेधा केटलाक व्यक्ति ने आपने जोईये छे, के आवपण होई छे, के जिवो, पोता ना गुण न होई, और कार्या करवने ख्षमता न होई छता पणे एक करवनी वातो करे छे, अने करता न थी, अथवा एन न थी, थाई सकतो न थी तेहरे जुडा जुडा बहना हो बतावीने कार्या ने तारता होई छे, तेवा व्यक्ति माटे केवाई छे, के नाच न जाने आंगन तेडा पर उपडेश कुसल बहुतेरी डूसरों को उपडेश देने में सब चतूर होते हैं मंदीर में बैठकर उपडेश देते हो, कि मदीरा पान पाप कर महें, और घर में बैठकर स्वया मदीरा पान कर रहे हो इसी को कहते हैं, पर उपडेश कुसल तेरे केटला क्यों वबिखत यों केवा होईचे के जेलो को पोटे उपडेश ग्रहंण करता ना थी आने बीचा ने उपडे省 आकता होईचे परन्हें, जीवननों सत्य भी एच्छे, के आपने पहले कोईखनी उपडेंस आपी है ट्यारी पहला पोते ए उप्डेस ने पालन करूँ, इतलए कि एक कार्या पहला पोते करतो होँ. पछीे जापने बजय ने उप अपी सकी है, परंतु गणग एवाज होएछे ने, कि बजय ने उप्डेस आपे अमा बहुत माहिर होईचे, परन्तु बोते जहरे उपडेस ग्रहन करवानी वाता वे त्यहरे एलोकोते उपडेस नो पालन करता होता नथी बकरे कीमा कब तक खेर मनाएगी आने वाला डुख आकर ही रहता है पिटंकिताइ पिताइस नो पालन करता पतार अने वाला डुख आकर ही रहता है तुम अपने अप्राधों को कब तक छुपाते रहोगी आखिर बकरे की मा कब तक खेर मनाएगी कि पोता ना अप्राधों जे छे अप्राधों एक नेक डिवस्त बदने सामें आवाना छे एटले तेना माटे अकेवत लागू पड़े छे कि जे दुख आवे छे तेने हस्ते हस्ते स्रिकारी लेवू जोई है एने सहन करवान एक शमता आपड़ामा होवी जोई है मन चंगा तो कठोटी में गंगा रदय की पवित्रता हो तो घर में ही तीथ यात्रा का लव मिल सकता है ताके वद तो आपने बदनेज ख़वर छे कि मन में चंगा तो कठोटी में गंगा कि हमारा मन पवित्र होना चाहिए तो हम अगर तीथ यात्रा नहीं भी करें न तो भी हमें उसका लाब तो अवश्य प्राप्त होता है कि हमारा मन पवित्र होना चाहिए जिसका मन पवित्र है उसे तीर सी यात्रा करने की आवर्शक्ता नहीं रह जा दी क्योंकि मन चंगा तो कठोटी में गंगा होनहार बीरवान के होत चिकने पात योग्य व्यक्ति के लक्सन बच्पन से ही प्रकट होने लगते है गोपालनी रजने पहली कविता दस बर्सकी उम्र में ही लिख दी सचे होनहार बीरवान के होत चिकने पात तके जे बाडग भविश्य मा जे बनवाने कार्यक्षमता प्रकटी आवति होय छे इतला माटने यहां कहवायो छे आपने केने पूत्रणा लक्षन पारणा माथी ताद्रूसित थता होई हाथ कंगन तो आर्सी किया प्रत्यक्ष को प्रमाण की आवर्ष्यक्ता नहीं होती जे वस्तो पोता ने सामेच देखाया आवतु होई तेना माटने कोई प्रमाणा पाने जरूर होती नथी तुम कहते हो कि कक्षा में 25 चात्र है और मैं कहता हूँ कि 30 चात्र है चलकर कक्षा में गिन लेते हैं हाथ कंगन तो आर्सी क्या तो आप देजे कहावतो छे κάν宜ेशी कहावतो आपड़ा झीवन माँ महा मुल्य जेथ ए महा मुल्यों ने तादृरूशित करती होई छे आपणे आपड़ों जीवन केवी धीते जीवू आपड़े जहरे कईक लगता होई एछे, कईक वाचता होई एछे, कईक बोलता होई एछे त्यहरे पण जो आपड़े या कहावतों नो प्रयोक करिए तो ये भशा चमत्कृती स्रेश्टतानी द्रश्टी एता अद्रूशित थती होई और आज ये कहवत छे परिक्षा मां एक माक नो आउतो होई छे एटले एने बराबर याद करवानू प्रैसे अस्तो